करणवीर को बोल दिया है संदीप सिकंदर ने। वेकअप करणवीर, हम देखना चाहते हैं तुम्हें विनर बनते हुए। हालाँकि बहुत सारे लोगों की उम्मीदें जो है करणवीर के साथ जुड़ी हुई हैं, पर करणवीर ये जो दिनों में दिखाई दे रहे हैं, जो उनकी ऐसी पर्सनालिटी उभर के सामने आई है, वो पर्सनालिटी कभी भी किसी भी तरीके से विनर नहीं बन सकती है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बोला था कि करणवीर को किसी की ज़रूरत है जिसको वो दिल से बहुत ज़्यादा इज्जत करता हो और उसकी बातें सुनने की ज़रूरत है। ये चीज़ सलमान खान कर सकते हैं, पर सलमान खान ने तो नहीं किया है। पर संदीप सिकंदर जो कि 2006 से करणवीर को जानते हैं, वो जो है आ चुके हैं बिग बॉस के कन्फेशन रूम में, बिग बॉस के घर में, जहां पर उन्होंने जो है कन्फेशन रूम में बैठे हुए करणवीर को काफ़ी अच्छे से समझाया, बताया भी कि भाई मैं तुम्हारी मम्मी से भी मतलब कि बात हुई और मैंने बोला मैं जा रहा हूँ बिग बॉस में, तुम्हारी मम्मी ने बोला कि उसको बोलो खेले। तुम आखिरकार 2006 से जानता हूँ, जो तुम करणवीर बाहर हो वो तुम करणवीर अंदर क्यों नहीं हो? जो भी मुद्दे होते हैं उन मुद्दों के लास्ट में जाके एक कमेंट करके तुम वहां से निकल जाते हो। तुम्हारा अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू क्यों नहीं है? क्यों नहीं तुम बता सकते कि भाई मैं बिग बॉस में हूँ, ये पर्सनालिटी शो है, मैं खेल सकता हूँ, मैं खेलूंगा, मैं खेल रहा हूँ। ये बात जो है वो संदीप ने बोली है। देखिए, अगर कोई और होता, ये संदीप जो है हर साल कभी ना कभी दिखाई देते हैं, ये रिपोर्टर्स वगैरह जो है दिखाई देते हैं, ये सब सेलिब्रिटीज़ को जानते ही हैं, सब सेलिब्रिटीज़ को जानते हैं, किसी ना किसी के लिए ये आते ही रहते हैं। मेरे लिए मतलब कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि कौन आया कौन नहीं आया है। <clears throat> ये किसी और के लिए आता, कोई समझाने के लिए आता तो मैं बोलती कि भाई बायस्ड है बिग बॉस। आखिरकार करणवीर के लिए ही क्यों किया, ईशा के लिए ही क्यों किया, इनकी माओ को जो है बुला के क्या बाकी लोगों ने क्या गुनाह कर दिया है? पर बाकी सब चीज़ों को साइड में रख के मैं सच में बोलती हूँ कि करणवीर को इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। करणवीर जो है वो बहुत ही ज़्यादा गलत नहीं, गलत नहीं बोलूँगी, वो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हैं, उनको पता नहीं चल पा रहा है। और सीरियसली उनको ये बिग बॉस में आना जो है वो नुकसानदेह नहीं होगा, फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। क्यों? क्योंकि जब वो बाहर जाएंगे ना, बाहर जाके जब वो अपनी पर्सनालिटी को खुद देखेंगे ना, तब वो अपनी पर्सनालिटी को टोटली चेंज कर देंगे, टोटली चेंज खुद कर देगा। क्योंकि ऐसे इंसानों को जो मेंटली स्टेट ऐसी हुई होती है, उनको जो है पता ही नहीं चल पाता है कि आखिरकार वो क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। मुझे लगता है ऐसा कि जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब कि प्रॉब्लम में है करणवीर।
और करणवीर ये सब चीज़ें जो भी करते हैं, जो लोग मुद्दे उठाते, उंगली उठाते, करणवीर दोगला है, ये है, वो है, ऐसा है, वैसा है, तो एक्चुअली में वो लोग वो सिर्फ देख के ही कर रहे हैं, पर अंदर की चीज़ महसूस नहीं कर रहे। करणवीर खुद से ये चीज़ नहीं कर रहा है, उससे हो जा रही है, उसको सही जगहों पर जो है गलत चीज़ सही लग रही है और जहाँ पर मुद्दे और पॉइंट रखना चाहिए वो मुद्दे जो है उसको बेसलेस लग रहे हैं। वो एक्चुअली में अपनी सोच में काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुका है, ऐसा जो है उसको उसका मानना है। मैं उसको अभी इस वक्त फील कर सकती हूँ क्योंकि ऐसे लोगों से मैं मिली हूँ, इसीलिए मेरा एक एक्सपीरियंस है जो कि मैं आप लोगों के साथ करणवीर से जुड़ा हुआ जो है वो शेयर कर रही हूँ। आपका क्या कहना है आज के एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं संदीप सिकंदर को करणवीर को समझाते हुए, क्या सही समझाया, क्या ज़रूरत है करणवीर को ये सब चीज़ें समझने की? पहले बहुत स्ट्रांग लगे थे बट अभी जाते जाते वो बहुत ही वीक जो है करणवीर लगता हुआ जा रहा है। भाई करणवीर कुछ आड़ी टेढ़ी हरकतें करे, बहुत ही दिमाग वाला बंदा है, आड़ी टेढ़ी हरकत करे, मेरे को अच्छी लगी तो तारीफ है, नहीं लगी तो बैंड बजाऊं। पर मैं ऐसे इंसान का जिस जो कि बहुत ही ज़्यादा बीमार है, सच्ची बात बोलूँ तो मैं ऐसे इंसान के बारे में कुछ बुरा नहीं बोलना चाहती। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।